जुश्तो आज हम आपको इस वीडियो तो माजयंसे भारत थेसके माद्य-प्रोदेश के सबसे सुनदर सायर इंदोर्ड़ सायर के बारे में बताने जा रहे हैं तो चलिए अब हम आगे बखते हैं और इस वीडियो में इंदोर्ट सहर के बारे में विश्तरित जानकारी प्राप्त करते हैं इससे पहले अगर आप हमारे चैनल नहीं है तो वीडियो लैक और जानल को सब्सक्राइब करना न भूले इंदोर्ट सहर मात्य परदेश में इस्तित है जो संदर स्वक्ष सहर है इंदोर्ट सहर मात्य परदेश का सबसे बड़ा नगर कहलाता है जो भी वैक्ति पहले बार इंदोर्ट सहर में घुमने के लिए जाता है वह इंदोर्ट सहर की स्वक्षता को देखकर अपने जीवल में अनन्द प्राप्त करता है इंदोर्ट सहर में दूर दूर से लोग आकर बसे हुए है इंदोर सहर सम्भाग और जीला दोनों के मुक्यालिक के रूप में काजी करता है इंदोर सहर के बारे में कहा जाता है कि इंदोर सहर की स्वक्षता और सुन्दरता दोनों ही दरसनिये हैं इंदोर सहर मध्य पर्देश का सबसे स्वक्ष सहर है भारत देश के माध्य पर्देश का इंदोर सहर मालवा पठार के दच्छनी छोट परिस्थित है माध्य पर्देश की राजधानी भपाल से माध्य पर्देश के सबसे स्वक्ष और सुन्दर सहर इंदोर सहर की दूरी तक्रीबन 190 किलो मीटर है इंदोर सहर की स्थापना व्या वैपार बाजार के रुप में की गई थी इंदोर को उज्जेन से ओम काड़े इस्वर की और जाने वाले नर्मदा नदी घाटी मार्ग पड़े एक वैपार बाजार बनाया गया था जिसका उद्येसे माध्य परदेश में वैपार छेत्रों को बढ़ाना था जिस उद्येसे इंदोर में वैपार बाजार के स्थापना की गई थी जब इंदोर सर के स्थापना की गई थी तब इंदोर सर का नाम इदूर रखा गया था बाद में इंदोर सर का नाम बदलकर इंदोर रख दिया गया था बिर्टीर सासन के दोरान इंदोर सर का काफी विकास किया गया थ इंदूर देश का सबसे सुच्छ साड़ है और इसके साथ ही यहां रहने वाले लोग